हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। ये वीडियो हमारी कोशिश रहेगी कि हम फोकस रखें bitcoin, और bitcoin के अंदर अगर आपको ये जो थोड़ा बहुत दिख रहा है ना हलचल, परेशान मत होइएगा इस चीज़ से, क्योंकि अगर 2013 को कंपेयर करते हैं, 2017 को कंपेयर करते हैं, तो अभी तो शुरुआत लगती है। अगले जो 15-20 दिन, एक महीना, दो महीने तक bitcoin के अंदर हमें बहुत बड़े मूव देखने को मिल सकते हैं जो इसको ले जा सकते हैं। यहाँ पे हज़ारों डॉलर की मत बात करो, लाखों डॉलर तक। तो वो क्या डिटेल है वो इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ में शेयर करेंगे। और बहुत सारे लोग हमसे बोलते हैं कि सर आप बहुत कम जो है बात कर रहे हो बड़े कॉइन्स के बारे में। आज हम स्पेशली बात करेंगे इथीरियम के बारे में, bnb के बारे में, dot के बारे में, solana के बारे में, टेक्निकली यहाँ से क्या लगता है। तो अगर आपके ये फेवरेट कॉइन है, पोर्टफोलियो के अंदर है, तो हमारी जो है एक छोटी सी मदद ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों, अगर इतने बड़े क्रैश को देख के आप परेशान हो गए हो, विचलित हो गए हो, तो परेशान मत होइए, क्योंकि ये पहली बार नहीं हो रहा है। आपको एक चार्ट दिखाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप 2017-16 की बुल रैली देखते हो तो ऐसे मौके कई बार bitcoin में आए हैं कि bitcoin हाई बनाता है और उसके बाद 38, 33, 36, 29% इसने एक डेढ़ साल के अंदर फॉल किया है और उसके बाद बाउंस बैक किया है। ये मैं बात कर रहा हूँ जो 2017 का हमने बुल रन देखा है। और अगर हैरानी नहीं होगी तो मैं कैलकुलेशन करता हूँ कि यहाँ से अगर फॉल देखते हैं तो कितना फॉल है। अगर आप देखते हो तो लगभग 38% का ये भी अपने ऑल टाइम हाई जो 69,000 डॉलर्स का था उससे फॉल हुआ है। अब आप इसको इत्तेफाक कह लीजिए या आप कह लीजिए कैलकुलेशन है कि 38% का आंकड़ा पहली बार नहीं है जो इतना नीचे गिरा है। यहाँ पे क्या हमें परेशान होना चाहिए या हमें क्या करना चाहिए? दोस्तों, हमने कल की वीडियो बनाई थी तो हमने आपको यही बोला था कि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ मिल रही है, जो फिबोनाची की गोल्डन रेशियो है 0.38 की, वहाँ से बाउंस बैक कर गया। लेकिन हमने जो इंपॉर्टेंट बोला था, यहाँ आपकी बाइंग बनती थी, जो ये 200 दिन का मूविंग एवरेज आपको दिख रहा है, ये जो ऑरेंज लाइन जो आपको दिख रही है, वहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी bitcoin ने दी और अब आप देखोगे तो लगभग पचास हज़ार डॉलर को छूने की ये कगार पर है। अगर आप आने वाले हफ्ते भर के अंदर देखते हो तो क्या हो सकता है, दो सिनारियो हो सकते हैं। अगर यहाँ से मार्केट नीचे जाती है तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिलेगी जो कि आती है लगभग छियालीस हज़ार डॉलर पे। वर्स्ट सिचुएशन के अंदर ये forty two forty two thousand dollar जा सकता है। अगर यहाँ आए तो अगर इसके ऊपर मेंटेन करता है तो बुल रन फिर भी माना जाएगा और बुल रन एक्टिवेटेड रहेगा। हम बियर जोन की बात यहाँ नहीं करेंगे। लेकिन अगर इससे नीचे जाता है तो हम बोलेंगे कि भैया हाँ, अब कुछ महीनों के लिए, कुछ टाइम के लिए मार्केट बेयरिश मोड में जा सकती है।
दूसरा सिनारियो, मैंने जो कड़वी बात थी वो आपके साथ में पहले ही कर ली। दूसरा सिनारियो यहाँ इसने मेंटेन किया और अगर यहाँ मेंटेन करता है, और जैसा हमने कल की वीडियो में बताया था पचास हज़ार डॉलर अगर ये 24 से 48 घंटे में पहुँच जाता है तो पूरे चांसेस हैं यहाँ से ये रिकवरी करने के। तो bitcoin ने एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे दी है और एक अपॉर्चुनिटी आपको लगभग पचास हज़ार डॉलर के आसपास में भी है अगर आप देख रहे हो लंबे समय के लिए। और यहाँ से पूरे चांसेस हैं कि अगर यहाँ ये मेंटेन कर पाता है तो जो इसको इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो है लगभग 51,000 से 52,000 डॉलर्स, और उसके पार जाता है तो अभी आज का जो हमें लग रहा है कि जो रेजिस्टेंस है वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 54,000 डॉलर्स। अगर उसको ऊपर जाता है तो आने वाले टाइम में ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है ना, ये एक रेजिस्टेंस निकल के आ सकता है जो कि 21 दिन का मूविंग एवरेज है, जो कि लगभग 56,500 डॉलर्स के आसपास आ रहा है। तो हमने आपको क्लियर कैलकुलेशन बता दी है, अब आप खुद डिसाइड कीजिए, खुद जज कीजिए कि आप किस लेवल पे हैं, क्या स्टेज पे हैं। बुरी बात भी कर ली और अच्छी बात भी कर ली। यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको टेक्निकली पता होनी चाहिए कि Cryptocurrency मार्केट के अंदर ये सारी चीज़ें पहली बार नहीं हो रही हैं। और आपको बता दें, कोई हैरानी हमें नहीं होगी कि आने वाले टाइम के अंदर एक हफ्ते के अंदर आपको ये अनाउंसमेंट होती दिखे कि इतने बड़े इंस्टीट्यूशन ने डिप में बाइंग कर ली, इसने डिप में बाइंग कर ली। और ये पैनिक क्यों फैलाया गया, इसका कोई कॉन्क्रीट रीज़न किसी के पास नहीं है और हम भी आपको कॉन्क्रीट रीज़न की बात नहीं करेंगे, लेकिन दो तीन जो इंपॉर्टेंट रीज़न है वो आपको पता होने चाहिए। सबसे पहला है एवरग्रांड, जो कि चाइना की दूसरे सबसे बड़ी रियल एस्टेट जो है कंपनी है, उसके जो है पूरी दुनिया के अंदर बिजनेस फैला हुआ है और वो पेमेंट में डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं और डिफ़ॉल्ट करने की कगार पर हैं कई जगह पर। तो ये सारी वजह से एक बोल रहा है ग्लोबल मार्केट के अंदर पैनिक हो रहा है। एक बड़ी कंपनी अगर ऐसे डूबती है क्योंकि वो फॉर्च्यून 500 के अंदर आती है तो इसकी वजह से थोड़ा सा मामला ख़राब होता दिखता है। दूसरी जो सबसे बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है omicron वायर, अगर कोरोना वायरस की बात करते हैं ना तो कहीं ना कहीं ये कंसर्न निकल के आ रहा है, क्योंकि इसको कहते हैं बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। और आने वाले टाइम के अंदर अगर बात करें, अगर ये जल्दी से फैलेगा, और इंडिया में आप देख रहे हो दिल्ली में भी 5-10 केस सुनने में आ रहा है कि कंफर्म हो चुके हैं इस चीज़ के, इंडिया में भी केसेस निकल के आ रहे हैं, पूरी दुनिया में केसेस निकल के आ रहे हैं। तो हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर इसके अंदर और सीरियस मैटर होता दिखे और लॉकडाउन लगता दिखे। अगर ऐसा हुआ तो ग्लोबल मार्केट के अंदर क्रैश हो सकता है और हो सकता है Cryptocurrency मार्केट के अंदर भी 2020 वाली सिचुएशन आ जाए। तो ये सबको सोच के, ये अभी हुआ नहीं है, ये सबको सोच के लोग पहले ही पैनिक में आ जाते हैं। और ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिला था, अगर आपको याद होगा, जब बैन की सिर्फ न्यूज़ आई थी या कुछ मीडिया हाउसेज ने सिर्फ न्यूज़ फैला दी थी कि Cryptocurrency इंडिया में बैन हो जाएगी, क्या हालात हो गए थे। अस्सी रुपये पे जो यूएसडीटी था वो साठ रुपये के आसपास बिका था।
तो और वहाँ से रिकवर कर गया जब चीज़ें नॉर्मलाइज हुई। तो इसका फ़ायदा कौन उठाता है, आप खुद समझिए, आप खुद डिसाइड कीजिए कि bitcoin यहाँ पे क्या कर रहा है। एक छो-, अगर छोड़ दो यार, ये सारी चीज़ें छोड़ो, और अगर 2011 से देख रहे हो bitcoin, इतने उतार चढ़ाव हमने देखे हैं और कई बार तो ऐसा लगा कि यहाँ से ज़ीरो हो जाएगा और ऐसी स्टेटमेंट दोबारे से निकलने लगी है। ये क्या चीज़ है, आप खुद समझिए कि जो एक डॉलर से bitcoin आज कहाँ पर है। आज भी हम पचास हज़ार डॉलर की बात कर रहे हैं, सत्तर हज़ार को छू के आ गया था। तो यहाँ पे आपको समझना है, खासकर नए लोगों को समझना है कि आपका विजन कितना आगे का है, एक साल आगे का है, दो साल आगे का है, दस साल आगे का है। क्योंकि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं या जो बड़ी-बड़ी स्टेटमेंट निकल के आ रही हैं वो किस लिए आ रही हैं, या एडॉप्शन कर रही हैं वो किस लिए कर रही हैं, अपने आप से सवाल पूछिए ना। ये सब चीज़ें सिर्फ दिखती हैं, डराती हैं, लेकिन एक्चुअल में अंदर क्या है अपने आप खुद पूछोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ bitcoin के बारे में शॉर्ट टर्म में क्या लगता है और लॉन्ग टर्म में तो आपको पता ही है हमारा क्या टारगेट है। हम अभी भी देख रहे हैं, हम पहले जो लेके चल रहे थे कि शायद हमें इस साल के एंड तक 85,000 डॉलर्स दिख जाए, हो सकता है थोड़ा टाइम लगे, अगर यहाँ पे पचास हज़ार डॉलर के ऊपर ही मेंटेन कर पाता है तो आने वाले अगले क्वार्टर के अंदर हम ये जो है 85,000 टू एक लाख डॉलर यहाँ देखते हैं, प्रोवाइडेड अगर इसको ये सपोर्ट, ये अपनी चालीस हज़ार से बयालीस हज़ार डॉलर की सपोर्ट नहीं लूज़ करता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं राजा की रानी की, इथीरियम की। इथीरियम ने क्या कमाल किया है और इंटरेस्टिंग बात जो निकल के आ रही है, ये भी गिरा था और पैंतीस सौ डॉलर के आसपास आ गया था, लेकिन इसने अच्छी खासी यहाँ पे रिकवरी ऑलरेडी दिखा दी है। जो सबसे इंटरेस्टिंग बात निकल के आ रही है वो आ रही है इथीरियम के bitcoin के पेयर के अंदर, और bitcoin के पेयर के अंदर इसको एज अ हेज कंसीडर किया जा रहा है और माना जा रहा है। अगर तीन साल का डाटा लेते हो, तीन साल बाद ऐसा मौका आया है कि bitcoin के पेयर में ये इतना हाई है, 0.085 BTC की वैल्यू तक पहुंच गया था। और अगर 2017 में बात करते हैं, इसका प्राइस लगभग 0.125 तक चला गया था, तो 10 पैसे होने की कगार पे है। और अगर बात करते हैं इंटरेस्टिंग इसके अंदर कि क्या इसका टारगेट हो सकता है दोस्तों, जो इसको इमीडिएट जो रेजिस्टेंस है वो लगभग यही आ रही है 86। अगर ये 86 के ऊपर चला जाता है तो 8892 तक जा सकता है। और जिस हिसाब से परफॉर्म कर रहा है, जिस हिसाब से हमें पता है इसके अंदर इतना कुछ हो रहा है डेवलपमेंट के अंदर, तो 0.1 हो सकता है फ्यूचर के अंदर bitcoin के पेयर के अंदर। लेकिन अगर मैं इथीरियम की प्राइस यूएसडीटी के अंदर बात करता हूँ तो क्या होना चाहिए दोस्तों? ये कॉइन्स जो है ना, ये लंबी रेस के घोड़े हैं और अगर bitcoin के बाद सबसे ज़्यादा ट्रस्ट दुनिया करती है वो इथीरियम पे करती है। और अगर आप देखोगे कि जो लगभग चार हज़ार डॉलर इसने अच्छा खासा यहाँ मेंटेन किया वो तो एक फ्री फॉल था, इससे कोई नहीं बच पाया, तो ये इथीरियम भी नहीं बच पाया था, लेकिन उसके बाद ये यहाँ से रिकवर कर गया। अगर इसके अंदर इमीडिएट टारगेट लेते हो, अगर मैं सपोर्ट की बात करता हूँ, चार हज़ार डॉलर एक अच्छी सपोर्ट है यहाँ पे, और जिस हिसाब से इथीरियम अच्छा करने की कोशिश कर रहा है या रिकवरी दिखाई है, पूरे चांसेस हैं जो इमीडिएट टारगेट है लगभग forty three to forty three fifty dollars तक ये जा सकता है और आने वाले टाइम के अंदर ये अपना ऑल टाइम हाई भी बनाता दिखा सकता है। और इस चार्ट को जब भी मैं बार बार देखता हूँ तो मुझे लगता है कि पिक्चर बहुत बाकी है अभी Cryptocurrency मार्केट के अंदर। और कौन-कौन से कॉइन्स खरीदने चाहिए उसके लिए हमने बाकायदा वीडियो बनाई थी, पांच कॉइन्स। मैं उम्मीद करता हूं काफ़ी कॉइन्स के अंदर आप प्रॉफिट के अंदर होंगे। तो ये हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, कंजूसी मत किया कीजिए लाइक करने के अंदर, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है कि जो भी अपडेट हो, सुख दुख हो, बुरा वक्त हो, अच्छा वक्त हो, हम आपके साथ बने रहें और यही हम पिछले छः साल से करने की कोशिश कर रहे हैं। अब दोस्तों बात करते हैं दुनिया के तीसरे बड़े कॉइन की, जिसका नाम है Binance coin BNB. BNB ने भी एक अच्छी रिकवरी दिखाई थी और लगभग अपने ऑल टाइम हाई को छूने की कगार पे आ ही गया था, जो कि है छह सौ नब्बे डॉलर के आसपास। लेकिन मार्केट में थोड़ा पैनिक हुआ और इसके अंदर भी हमने डाउन देखा, लेकिन बड़े कॉइन्स ने एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई। लेकिन जो 50 दिन का मूविंग एवरेज अगर आप देखते हो, ये एक सपोर्ट निकल के आ रहा है BNB के प्राइस के अंदर। अगर ये साढ़े पाँच सौ डॉलर से ऊपर बना रहता है तो आने वाले टाइम में इसका टारगेट आप ले सकते हो लगभग छह सौ डॉलर का, और छह सौ डॉलर के ऊपर जाता है तो हो सकता है ये अपना ऑल टाइम हाई भी टेस्ट करता दिखे और सात सौ डॉलर तक चला जाए। अगर यहाँ नहीं टिकता है तो कहाँ सपोर्ट है इसको? जो अच्छी सपोर्ट है वो लगभग पाँच सौ पच्चीस से लेके पाँच सौ डॉलर के आसपास आती है। और ये ग्रीन लाइन हमारा पुराना चार्ट है और हमने आपको बोला भी था कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मिलती है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मिलती है। अगर आप परफेक्ट बाइंग देख रहे हो तो 500 से साढ़े पाँच सौ डॉलर के बीच में बनती है और इसने यहाँ पे हमें मौका दिया था और जो इसका 100 दिन का मूविंग एवरेज था वहाँ सपोर्ट निकल के आया। हर कॉइन्स के आपको ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने बहुत ज़रूरी होते हैं शॉर्ट टर्म के अंदर, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के कॉइन्स हैं। कहते हैं कि इथीरियम के बाद कुछ अच्छा करेगा और जैसे Binance coin अच्छा कर रहा है क्योंकि बहुत कुछ है, एक पूरा का पूरा प्लेटर है Cryptocurrency मार्केट के अंदर, बड़े बड़े ब्रांड हैं उनके पास में, तो यहाँ पे आने वाले टाइम के अंदर ये भी हज़ार डॉलर लगता दिख सकता है। दोस्तों ऐसा लगता है कि कल तो एक धमाका सेल मिल रही थी और जो बड़े-बड़े कॉइन्स थे उनके अंदर इतना डिस्काउंट शायद ही दोबारा कभी देखने को मिले। dot की बात करो पच्चीस डॉलर से नीचे, कुछ अगर हफ्ते की बात करते हैं, कुछ हफ्ते पहले पचास डॉलर से ऊपर था। कोई उम्मीद कर सकता था आधे रुपए पे आ जाएगा जो अपना ऑल टाइम हाई था और पच्चीस डॉलर के आसपास ही आ गया। दोस्तों ये भी अगर लॉन्ग टर्म के लिए देखते हो एक लंबे रेस का घोड़ा है, इसके अंदर जो इथीरियम कर सकता है वो polkadot भी कर सकता है, उससे बेटर कर सकता है।
एक अच्छा खासा यूज्ड केस है। तो यहाँ पे इमीडिएट सपोर्ट देखते हुए जो 200 दिन का मूविंग एवरेज दिख रहा है वो इसके लिए इमीडिएट सपोर्ट है, जो कि आती है लगभग 28 डॉलर के आसपास। और अगर यहाँ उनतीस से 28 डॉलर 30 डॉलर के ऊपर ये जाता है, क्योंकि एक रेजिस्टेंस जोन है 30 डॉलर, उसके बाद में दोबारा से 34 डॉलर और अल्टीमेट इसका टारगेट जो हम लेके चल रहे हैं 45 टू 50 डॉलर्स तक जा सकता है। अगर शॉर्ट टर्म में यहाँ सस्टेन नहीं कर पाता जो पचास दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है, तो हो सकता है दोबारा से 25 डॉलर के आसपास टेस्ट करे। ऐसे कॉइन्स तो लंबे समय के लिए जब भी डिप में आए बस बटोर के रख लो और भूल जाओ 2-3 साल के लिए, ये ऐसे कॉइन्स हैं, ऐसा मौका देते हैं। दोस्तों अब हम अपने आखिरी कॉइन solana की बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोग होल्ड भी करते हैं और इसने भी अपॉर्चुनिटी दी, लगभग 170 से 160 डॉलर के बीच में ये भी गिर गया था। तो ये रैली जो है याद रहेगी, 30-35% अगर कोई चीज गिर जाती है। यहाँ पे अगर बात करते हैं तो 215 डॉलर के आसपास इसको एक रेजिस्टेंस है, 215 से 220 डॉलर अगर इसके ऊपर जाता है तो हो सकता है ये 250 डॉलर को ट्राई करे। लेकिन अगर आप इसके अंदर एंट्री देख रहे हो ना, तो ऐसे कॉइन में एंट्री लेने जिसने ऑलरेडी एक साल के अंदर इतना अच्छा परफॉर्म किया है, हजारों परसेंट रिटर्न दिया है, उससे बेटर है ऐसे कॉइन्स पे फोकस करो जिसके अंदर पोटेंशियल ज़्यादा है और साथ के साथ में अभी तक उसने अपने ऑल टाइम हाई के आसपास भी नहीं गया है। तो ऐसे कॉइन्स में करो जिनके अंदर आपको ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। ये हमारी पर्सनल राय है। solana एक अच्छा प्रोजेक्ट है नो डाउट, और आने वाले टाइम में ये भी अच्छा परफॉर्म करेगा। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि अगर आप इसको होल्ड नहीं कर रहे हो, नई इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हो, तो आप दूसरे ऑप्शंस पे जा सकते हो। अगर आपके पास में होल्ड है तो आपको पता ही है आने वाले टाइम में ये भी अच्छा करने वाला है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आइडिया लग गया होगा कि bitcoin crypto करेंसी के अंदर आप देखते हो तो काफ़ी जान है, और अभी तो शुरुआत लगती है, पिछले 10 साल ही तो हुए हैं। और जुम्मा जुम्मा अगर लोगों की बात करें अडॉप्शन की तो 5-6 साल से ही तो लोगों की नज़रों में आने लगा है। उससे पहले तो बहुत कम लोगों को पता होता था bitcoin crypto करेंसी के बारे में। तो अगर आप होल्ड कर रहे हो, लॉन्ग टर्म का विजन ले रहे हो, तो आपको परेशान होने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। छोटे मोटे उतार चढ़ाव bitcoin crypto करेंसी के अंदर होते रहते हैं, ये हमने पिछले 10 साल के अंदर देखा है। जैसे जैसे मार्केट मैच्योर होगी वैसे वैसे हम उम्मीद करते हैं आपका पोर्टफोलियो भी बढ़ेगा और अच्छा होगा। तो अभी के लिए वीडियो को जो है मैं यहीं पे विश्राम देता हूँ। वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और Twitter Telegram को अभी तक फॉलो नहीं किया ना तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया हुआ है, तो उसको भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो अभी के लिए दोस्तों मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।